हेलो एवरीवन, मैं पुष्पा राजपूत, pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आज जो हम नाश्ता बनाएंगे वो बनेगा हमारा बेसन से और पत्ता गोभी से। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और साथ बात खास बात है कि ये बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाएगा। तो आपको जितने लोगों के लिए बनाना हो उसके हिसाब से सामग्री को ले लेना है। मैंने यहाँ पर लिया हुआ है तीन चम्मच बेसन। तो यहाँ जो हम सामग्री आज ले लेने वाले हैं वो है बेसन, साथ में ही हमने थोड़ा सा जो पत्ता गोभी होता है उसको कद्दूकस कर लिया, साथ में ही हमने शिमला मिर्च, हरी मिर्च और हरा धनिया और प्याज, तो सारी सामग्रियों को काट करके हमने पहले से ही रख लिया है। अब हम बेसन में क्या करेंगे, थोड़ा सा डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा डालेंगे भुजा हुआ जीरे का पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और एक चुटकी यहाँ पर हम हल्दी का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर जो सारे मसाले मैंने लिए हुए हैं नॉर्मल मसाले हैं, सबके घर में मिल जाते हैं। आज की जो रेसिपी है बहुत ही स्पेशल है, तो एक बार इसको बना करके फ्रेंड्स ज़रूर देखिए और जब कुछ समझ में ना आए कि क्या बनाएं तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। आज ये जो सारी सब्जियों वाली रेसिपी बनेगी बहुत ही फ़ायदेमंद है और ख़ास करके बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे वैसे हमारी सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा आनाकानी करते हैं और इस तरह से जब आप इसको बना के खिलाएंगे तो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा आनंद आएगा। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच हरा धनिया की चटनी रखी हुई थी तो उसको मैंने मिला दिया ताकि जो नाश्ता बने और भी ज़्यादा लाजवाब बन करके तैयार हो। तो सारे मसाले और चटनी को हमने मिला लिया है। इसके बाद मैंने एक कप पानी लिया है, तो हम पानी को धीरे-धीरे करके डालेंगे और इसका अच्छा सा घोल तैयार कर लेंगे। ध्यान रखना है इसमें एक भी गुठली या लम्स नहीं रहने चाहिए। थोड़ा सा हम चम्मच को चलाते हुए इसको अच्छे से हम फेंट लेंगे, इसीलिए हम पानी को इकट्ठा नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा सा करके डालते जाएंगे और इस पानी को हम मिलाते जाएंगे। वैसे मैं बताऊं कि यहाँ पर पानी मुझे एक कप से कम ही लगा है और यदि एक कप पानी यदि आपको लगे कि ज़्यादा है तो आप देखिए अपने अनुसार ही कम ज़्यादा कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा घोल ना तो पतला रखना है और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है। तो यहाँ पर हमारा घोल अच्छे से बन चुका है। आज का जो नाश्ता फ्रेंड्स बनेगा बगैर इनो बगैर सोडा का बना करके हम तैयार करेंगे। अब हमें फ्रेंड्स ले लेना है गेहूं का आटा। यदि आप खाली बेसन का भी बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच भर कर के यहाँ पर गेहूं का आटा डाल दिया। ये यही आटा है जिसमें हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं, तो इसको भी हम इसमें मिश्रण में अच्छे से मिला देंगे। तो थोड़ा सा चम्मच से हम इस तरह से मिलाएंगे ताकि अच्छे से ये बेसन और गेहूं का आटा है अच्छे से ये इस तरह से मिल सके। तो देखिए आटा भी हमारा मिल चुका है। अब हमें मिलानी है इसमें अपनी कटी हुई सब्जियां। तो यहाँ पर इसके और हमें थोड़ा सा हेल्दी बनाने के लिए एक चुटकी हम यहाँ पर हींग का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि बेसन जो होता है हल्का सा गरिष्ठ होता है, तो थोड़ा सा पचाने में किसी किसी को प्रॉब्लम आती है। तो मैं इसको थोड़ा सा और हेल्दी बनाने के लिए एक चुटकी हींग का इस्तेमाल करूँगी और साथ में ही अजवाइन डाल दूँगी। अब यहाँ पर जो हमने सब्जियाँ चॉप करके रखी हुई थी, पत्ता गोभी, थोड़ा सा हरी प्याज भी, पालक, हरा धनिया, साथ में हरी मिर्च, शिमला मिर्च और यदि आपके पास गाजर है तो आप गाजर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें सारी सब्जियों को यहाँ पर पे अच्छे से मिला देना है। तो यहाँ पर देखिए सारी सब्ज़ी हमारी अच्छे से मिल चुकी हैं। अब हमें फ्रेंड्स क्या करना है, बस कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये हमारा नाश्ता बनने के लिए एकदम रेडी हो चुका है। तो अब हम इस नाश्ते को बनाएंगे फ्रेंड्स, या तो आप तवा ले लीजिए या फिर आप कढ़ाई ले लीजिए या फिर नॉन स्टिक पैन ले लीजिए, कुछ भी आप ले लीजिए जो भी आपके पास हो। बस ध्यान रखना बनाते समय कि थोड़ा सा भारी तली वाला बर्तन लें। तो यहाँ पर मैंने देखिए नॉन स्टिक कढ़ाई ले ली है। यहाँ पर सिर्फ हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच तेल। ज़्यादा तेल डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं आपको पड़ेगी, बस एक छोटी चम्मच जो एक दो बूंद ही हमें इसमें इस्तेमाल करनी है। और बस जैसे ही आपको लगे कि कढ़ाई गर्म हो चुकी है तो इस मिश्रण को हम चम्मच की हेल्प से यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने देखिए एक चम्मच ले ली है और अब आपको डिपेंड करता है कि आपको कितना छोटा नाश्ता बनाना है या फिर कितना बड़ा नाश्ता बनाना है। तो मैं दो चम्मच यहाँ पर बैटर डाल दूँगी और यहाँ पर चम्मच की हेल्प से इसका थोड़ा सा गोल शेप दे दी हूँ। तो इस तरह से हमें इस नाश्ते को बना करके तैयार करना है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा अच्छा सा डेकोरेट करने के लिए इस्तेमाल करेंगे बारीक कटे हुए रेड कलर के टमाटर और बारीक कटी हुई यहाँ पर लाल मिर्च। तो थोड़ा सा कढ़ाई ये फिसल रही है गैस में, तो मैं थोड़ा इसको सही से रख दूँगी। इसके बाद गैस को हम रखेंगे मीडियम, ना बहुत ज़्यादा स्लो रखना है ना बहुत ज़्यादा तेज़ रखना है, क्योंकि हमें इसको थोड़ा सा अच्छे से पकाना है। तो मैं टमाटर के छोटे-छोटे से पीस कट कर लिए थे, मैंने इस घोल में टमाटर को नहीं मिलाया हुआ था। थोड़ा सा मैं इसको अच्छा सा लुक देने के लिए टमाटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे टमाटर को रख दिया है। अब यदि आपके पास लाल मिर्च है तो इसको आप काट करके इसके ऊपर डाल दीजिए, जिससे ये नाश्ता देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो ये सूखी हुई लाल मिर्च है जो मैंने इसके ऊपर डाल दी है। अब ये देखिए फ्रेंड्स कितने आसानी से ये हमारा नाश्ता पलट गया है। तो इस तरह से हमें नाश्ते को इसको सेक लेना है। आप इसको सुबह, दोपहरी, शाम कभी भी बना सकते हैं। यदि आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो उसके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो आप इस तरह से कम समय में बहुत ही ज़्यादा नाश्ता हेल्दी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें इसको एक दो बार उलटते पुलटते हुए अच्छे से सेक लेना है ताकि ये अंदर से बिल्कुल भी कच्चा ना रहे और अच्छे से ये सेक करके तैयार हो जाए। तो इस तरह से हमें इसको बना करके तैयार कर लेना है। तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, तो आप लोग भी इसको बनाइएगा ज़रूर और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मुझे ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। और ये आप यदि वीडियो थोड़ा सा भी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल पर नए हैं तो pushpa ki rasoi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो यहाँ पर हमारा नाश्ता बिल्कुल अच्छे से ये सिक चुका है, आप देख पा रहे होंगे इसमें बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है। और अब इस नाश्ते को आप किसी भी केचप के साथ में या फिर आप किसी भी चटनी के साथ में खाइए, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगेगा। तो इस तरह से हमें सारा नाश्ता बना करके तैयार कर लेना है। इस नाश्ते को आप कभी भी बनाइए, कोई अचानक आ जाता है तो आप इस नाश्ते को बना करके खिलाइए, तारीफ़ करते करते थकेंगे नहीं। और आप बच्चों को भी इसको लंच बॉक्स में दे सकते हैं, क्योंकि ये हमें ढेर सारी सब्जियों से बनाया हुआ है, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी तो है ही, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर हाजिर होंगे नई रेसिपी।